नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Hitech Sharma में। तो दोस्तों, आज की इस video में हम बात करने वाले हैं कैसे आप ATM के द्वारा अपने mobile number को अपने bank account से register कर सकते हो। दोस्तों, mobile number को bank account से register करने के अपने बहुत सारे फ़ायदे हैं, जैसे कि अगर आप किसी भी तरह का ट्रांजैक्शन करते हो, लेन देन करते हो, तो वो मैसेज आपके मोबाइल पर आ जाएगा कि अभी आपके bank account से इतने पैसे कट गए हैं या फिर आपके bank account में इतने पैसे डाल दिए गए हैं। दोस्तों, अपने mobile number को अपने bank account से register करने के लिए आज की इस video को आखिरी तक और ध्यान से जरूर देखना, कहीं ऐसा ना हो कोई इंपॉर्टेंट स्टेप आप मिस कर दो। दोस्तों, video को शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो Subscribe कर दीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि हमारे द्वारा अपलोड की गई लेटेस्ट video की अपडेट आप सभी को समय समय पर मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, video को जल्दी से जल्दी शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। दोस्तों, सबसे पहले तो आपको अपने नज़दीकी SBI ATM machine पर जाना है। दोस्तों, आपका अकाउंट जिस भी बैंक में है आपको उसी के ATM machine पर जाना है। जैसे मेरे पास SBI का ATM card है तो मैं SBI की ATM machine पर ही जाऊँगा। तो दोस्तों, सबसे पहले तो आपको अपने ATM को ATM स्लॉट में डालना है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा जहां पर आपको भाषा का चुनाव करना है। मैं दोस्तों इंग्लिश में कंफर्टेबल हूं तो मैं इंग्लिश को सिलेक्ट कर लेता हूं। उसके बाद दोस्तों आपको 10 से 99 के बीच में कोई भी एक नंबर लिखकर येस के सामने वाले बटन को दबा देना है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह की स्क्रीन खुलकर आ जाएगी जहां पर आपको रजिस्ट्रेशन के सामने वाले बटन को दबा देना है। उसके बाद दोस्तों आपको अपने चार नंबर का ATM पिन को यहाँ पर डालकर एंटर दबा देना है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह की स्क्रीन खुलकर आ जाएगी जहाँ पर आपको mobile number registration के सामने वाले बटन को दबा देना है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने यहाँ पर दो ऑप्शन खुलकर आ जाएंगे। अगर आप कोई नया नंबर ऐड करना चाहते हो तो आपको न्यू रजिस्ट्रेशन यानी कि सबसे ऊपर वाले के सामने वाले बटन को दबाना होगा। और यदि आपने कोई नंबर डाल रखा है और आप किसी डले हुए नंबर को यानी कि अपने पिछले नंबर को चेंज करना चाहते हो और नए नंबर को डालना चाहते हो तो दोस्तों आपको दूसरे नंबर वाले यानी कि चेंज mobile number वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना होगा। दोस्तों, मैंने mobile number को कैसे चेंज करना है इस पर पहले से ही एक अलग से video बना रखी है। इस video का लिंक आपको video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जी video आप वहां से जाकर भी देख सकते हो। दोस्तों, चूंकि आज की इस video में हमें एक नए नंबर को ऐड करना है, register करना है, तो हम पहले वाले यानी कि न्यू रजिस्ट्रेशन के सामने वाले बटन को दबा देंगे। अब दोस्तों आपको यहाँ पर उस नंबर को ऐड करना है जिस नंबर को आप उस bank account में register करना चाहते हो। Mobile number डालने के बाद दोस्तों आपको करेक्ट के सामने वाले बटन को दबा देना है। उसके बाद दोस्तों आपको उसी नंबर को दोबारा से डालकर करेक्ट के सामने वाले बटन को दबा देना है। उसके बाद दोस्तों आपको कुछ देर वेट करना पड़ेगा और फाइनली दोस्तों आपका नया नंबर आपके bank account में register हो जाएगा। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की कंप्लीट video. उम्मीद करता हूँ video आपकी समझ में आ चुकी होगी, video आपको पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको हमारी video पसंद आई है तो इस video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, हमारी video को like और comment जरूर कीजिए और चैनल को Subscribe कर दीजिए ताकि आप सभी को लेटेस्ट अपडेट समय समय पर मिलती रहे। धन्यवाद दोस्तों।